तो हेलो फ्रेंट्स विल्कम बैक और मैं अट्प्सेंट था हो प्रेंट सा बच्छे होंगे तो मैं सुद्ध के अंदर DAPR examination और Mercedance examination के बारें में बात करने वाला हूँ तो दो भी बच्छे हर्यानस का डिपर्मा किया दोस्तों अगार पासवाट बच्चे हो मर्सेदान्स वाल बच्चे हो तो आपको दोस्तों पता हुआ कि हैस्ट्व रिबोट का दूर रिजल्ट था वह डिक्लियर हो चुका है इन में बहुत सारे बच्चे का क्वारी आरा था इनका इसामिनेशन कब हेल्ड होगा इनका PCA फरम कब से भर जाएंगे PCA का चार्ज क्य देने वाला हूँ अब घवराने के बात नहीं है अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल एकन प्रेस करते हैं अगर इस वीडियो को अपने दोस्तों में सेर ने किया तो दोस्तों मैं आप वीडियो सेर करते हैं तो मैं आपको इस वीडियो के तो रिटा से शाट देव वीडियो दोस्तों मैं बताता हूं कि जो रियेपियर और मर्सी चांस का जो बच्चे है शोदर या शोदर सा पहले वाले बच्चे बच्चे 14, 13, 12, 19, 16, किसे बच्चे हो इनका एक ही क्यारी था किसर पीशी है कब निकिलेंगे जो बच्चे अभी तक पीशी अपलाई कर चुके है जो 17, 18 बच्चे का रियेपियर था जो बच्चे को पीशी अपलाई किये है उन दोस्तो चार या पांस तारीक को आपका PCA फ्रम आ जाएगा और आपके जो PCA का नोटिफिकेस्टन है वो ह्स्विटी के वेब साइट पर जरूर आएगा और दोस्तों मैं तीन चार पांस तारीक इसलिए बोलना हूँ जैसे कि मेरी कॉलेज में बात हुई है मैं आपको बाते बताता हूं 100% reality और fact का बताता हूं जैसे मैं आपको पताता है पिछले वाले वीडियो में कि जो आपका result 28-29 को आ जाएगा देखो आपका result 28-29 को आया कि नहीं है वह सारी यूट्यूबर चार पांस को बोल ले थे मैंने आपको क्या बताता है आपके result 28-29 को आ जांगे पांस तारीक को देखने को मिल सकता है पांस या चार या पांस को जो बच्ची अपलाई करेंगे रिचेकिंग का उसका result आएगा उसके बाद पांस या छो तारीक को आपको PCA का फर्म देखने को मिल सकता है और डेट सीट आपके साफ से लेकर 10-11 तक डेट सीट अपलोड हस्वटी के वेब साइट पे हो जागा तो आपको एक परसेंट भी घपराने वाली बात नहीं है आपका PCA पांस से लेकर 6 तक आ जाएगा और आप PCA ऑनलाइन ऑफनान दोनो दोस्तों मेरा सजेसन है कि आप PCA ओफना नहीं फिल करो क्योंकि आप मर्शी वाले बच्चे हो आप इतना रिक्स मत लेना ठीक है अगर आप एक बार डिक्स लेते हो आपका केरियर ऑलडी खराब है और और भी खराब हो जाएगा मेरा ओपेनिन है कि आप PCA ओफनान मोड मो आपको पता है तो दोश्तों आपका ड़ेटिट 11 या बारो को ड़ेट भी अप्लोड हो जाएगा और PCA बारो को अप्लोड हो जाएगा और यह अपके डमी कर 15 के बाद आपको को लेज नहीं पर यहां प्रेंगा और आपको PCA पर हम दोनों मोड में फिल होगा ओनलाइन अफलाइन तो पैनिक ना लो मेरे सद्रेतने कि आप अफलाइन फिल्ट करताना कोलेज में जाकर मैंने आपको चार्चे बता दिया हूं और लिंक डिस्क्रिप्शन में है PCA का जाका आपको एक क्वैच चेक आप करना क अगले विडियो के अदर मिलते एक और अगली विडियो के अंदर अगर आप विडियो को सेर निकित दोस्ते में तो 100 प्रेशंट सेर भी करते ना तकि डाउट किना होटाएगा टेक करना बाएगा